हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे बेसिक लेवल से इंग्लिश पढ़ना। इंग्लिश पढ़ें कैसे, इंग्लिश पढ़ना कैसे सीखें। तो आज हम सीखते हैं इंग्लिश कैसे पढ़ा जाता है, कैसे, जैसे बी ई ई एन दिया है, इसका वर्ड क्या होगा, अर्थ क्या निकलेगा, इसको हम कैसे लिखेंगे, कैसे पढ़ेंगे। तो आज हम सीखेंगे इंग्लिश पढ़ना कैसे सीखें, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश कैसे पढ़ा जाता है और कैसे लिखा जाता है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है बी डबल ई एन, तो बी डबल ई का क्या होगा, बी, बी डबल ई, ना का क्या होगा, एन, ना का एन, तो इस क्या बन गया, बीन। क्या बन गया, been. B double E N, been. इसी तरह हम पढ़ेंगे यस ई ई डी, तो ये क्या है, सी, सी का यस डबल ई और डा का D, seed. S double E D, seed. बड़ी सी का हो गया यस ई ई और डा का डी, सीड। इसी तरह हम पढ़ेंगे, जैसे यहाँ पे बीन दिया है ना, B double E N been, S double E D seed, ठीक है। हमें कक्का किक्की की की स्पेलिंग अगर बनेगी तभी हम ये लिख पाएंगे, ठीक है। बारह खड़ी जिसे बोलते हैं, बारह खड़ी की स्पेलिंग आएगी तो हम ये लिख सकते हैं। अब यहाँ पे हमको क्या लिखना है, ग्रीन, तो क्या है, आर डबल ई री होता है, गा का जी होता है, तो जो यहाँ पे जो क्रॉस वाली लाइन बनी हुई है ना, उसको हम क्या पढ़ते हैं, ग्रा। क्या पढ़ते हैं, ग्रा। आर का यूज होता है, तो ये बड़ी गी होगा तो इसका क्या होगा, ग्री। तो जी आर डबल ई ग्री और ना का N, green. J double E N. चलो इसको पढ़ते हैं। तो जा की स्पेलिंग क्या होती है, गा। ज का क्या होती है, गा। तो जे डबल ई एन गी न, गी न, न का एन, गीन। मी, बड़ी मी का क्या होता है, एम डबल ई अटा का टी, मीट, मीट। हमने बड़ी ई की मात्रा वाले शब्द पढ़े, बीन, सीड, ग्रीन, गीन, मीट। अब हम पढ़ेंगे क्या है, टेक, टी ए के ई, टी, तो टे का क्या होता है, टी ए का का के, ई जो वर्ड होता है साइलेंट हो जाता है। टेक, टेक।
का की स्पेलिंग क्या होती है? के और सी भी होती है, ठीक है। तो सी ए के और का का के, ई वर्ड जो होता है साइलेंट होता है, के क, सी ए के ई केक। सा, बड़ी सी की स्पेलिंग क्या होती है? एस डबल ई का का के, सी क, सी क, आर ए के ई रा, रा, आर ए रे क, का का के, ई वर्ड साइलेंट होता है, रे क। एच ए सी के, तो हा, ये क्या है? एच ए हैक भी लिख सकते हैं और हेक भी लिख सकते हैं, हैक, वैसे ये सही होगा hack, H A C K hack। तो टेक, केक, सीक, रेक, हैक। अब ये है की, बड़ी की, बड़ी की की स्पेलिंग क्या होती है? के डबल ई पा का पी, की प, की प। डी डबल ई पी, तो डी का दा, डी का दा। बड़ी दी, बड़ी दी की क्या होती है? डी डबल ई और पी का पा, दीप, दीप। य डबल ई एल, तो बड़ी फी, एफ डबल ई ला का L, feel, feel. M E A T, M E A T, तो इसको हम कैसे लिखेंगे? A T, A T. M double E meet, जो ए ए टी होता है एट, उसको हम टी पढ़ते हैं, और me, M E me, meet. Free J, free J, री, आर डबल ई री, तो ये फा है तो फ्रा हो जाएगा, और बड़ी फी का एफ आर डबल ई और जा का जे और ई साइलेंट हो जाएगा, फ्रिज, फ्रिज। ई आई का क्या होता है? ई और ना का एन, इन, इन और D double E D, D double E D, तो डी का क्या होता है? डी का डी डबल ई और डा का D, indeed, indeed, I N in D D, indeed. Tree, R double E, तो इसका क्या होगा? री, क्या होता है? आर डबल ई री, तो यहाँ पे क्या है? टी, तो टा में ये रा हो जाएगा आधा, तो ये बन जाएगा ट्री।
B A C K, B A C K, इसको हम कैसे लिखेंगे? बै, बी ए बै सी के, का का के, और एक सी जो होता है वो साइलेंट हो जाता है। इसमें हम कैसे लिखते हैं? बैक, बैक। पी, पी का पी डबल ई, ला का एल ए, रा का R, P double E L A R pillar. H A C K hack, hack. हा एच ए है सी का हैक। जे ए सी के तो जय, जे ए जय सी का का, का और जो सी है वर्ड है या का वर्ड है एक साइलेंट हो जाएगा। Jack. Lack, L A C K lack. इसी तरह हम लिखेंगे pack, P A C K pack. W O U N D, O U N D ये अलग वर्ड हो जाएगा। डब्लू का क्या होगा? बा, ठीक है, बा उंड, उ ओ यू एन डी आउंड, आउंड, तो ये क्या बन गया? बाउंड। एम ये वर्ड जो है ओ यू एन डी आउंड, तो ये क्या बन जाएगा? माउंड, बाउंड, माउंड। कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं कैसे हम कुछ इंग्लिश में वर्ड लिखते हैं उसको हम हिंदी में कैसे लिखेंगे। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल लिखते हैं। R A U S H A N K A I L A S H. अब इसको हम हिंदी पे कैसे लिखेंगे, चलिए ये सीखते हैं, ठीक है। तो D A U, D A U, इसका हिंदी वर्ड क्या होगा? औ की मात्रा की स्पेलिंग क्या होती है? ए यू अदा का डी, ठीक है, तो क्या बन गया? दौ। और फिर एल ए का क्या होता है? एल और टा का टी, टा की स्पेलिंग क्या होती है? टी या ता, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, इसका वर्ड क्या बन गया? दौलत, D A U L A T, तो डी ए यू दौ, दौ, एल ए ला और टी का ता, दौलत, ठीक है। औ की मात्रा है ए यू है तो औ हो गया, अदा का डी तो दौलत।
ठीक है, ये समझ में आया ना? इसी तरह हम सीखते हैं। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? R A U S H A N तो ये भी क्या है? आओ, ए यू आओ, किसकी मात्रा है? आओ की। और ये क्या है? रा। तो क्या बन गया है? राव। क्या बन गया है? आर ए यू राव। S H A S H A सा, एस एच ए सा। और ना की स्पेलिंग क्या होती है? एन। ना की स्पेलिंग एन। तो क्या बन गया? आर ए यू रौ, एस एच ए सा और ना का एन, रोशन। क्या बन गया? रोशन। इसी तरह हम सीखते हैं ए आई आई की मात्रा होती है, ए आई ए और का का के, अल्लाह का एल ए और स का क्या होता है? एस एच। ठीक है, तो ए आई का में हम ए की मात्रा लगाएंगे, कै बन गया, और एल ए ला, बड़ा ला, और स का एस एच, तो क्या बन गया? कै लाश। ठीक है, के ए आई कै, एल ए ला और सा का क्या होता है? एस एच। क्या बना? कैलाश। ठीक है, कुछ एग्जाम्पल हम और देख लेते हैं यहाँ पे। जैसे हम आप हिंदी में लिखते हैं, अब हिंदी को हम इंग्लिश में कैसे लिखेंगे वो हम सीखते हैं। ठीक है, जैसे मीना, सीमा, माया। ठीक है, ये कुछ वर्ड हैं, इनको हम इंग्लिश में लिखेंगे। ठीक है, तो बड़ी मी की स्पेलिंग क्या होती है? बड़ी मी की होती है एम। पहले हम वन वन बढ़ के लिखेंगे, एक एक बढ़ करके। ठीक है, तो माँ का क्या होता है? एम डबल ई, बड़ी मी का एम डबल ई और ना बड़ा ना का क्या होता है? एन ए। तो M double E N A, बड़ी मी का एम ई और ना का एन ए, मीना। सीमा, तो सा का यस, बड़ी की मात्रा है तो ई ई और माँ का एम बड़ा की मात्रा ए, तो S double E M A Seema. बड़ी सी का एस डबल ई और माँ का एम ए, सीमा। माँ या माया, तो माँ का क्या होगा? एम बड़ा की मात्रा ए और या का बाई और बड़ा की मात्रा ए, Maya. M A by A, बड़ा माँ का एम ए और बड़ा या का by A, M A by A. ठीक है, आज हमने सीखा कैसे इंग्लिश को पढ़ना और लिखना। यही बेसिक चीज़ें हैं, जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो हमें आती हैं ना, तो हम बुक बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं और सीख सकते हैं इंग्लिश पढ़ना और बोलना।